जहन दोस्तो स्वागते आप सभी का एक और नए वीडियो में चलिए दोस्तो आज आप लोगों को रास्ते पर होने वाले कुछ ऐसी घटनाई दिखाएंगे जिन में कुछ गाड़ियां तो मज़े ले रहे हैं और साथी साथ कुछ गाड़ियों की फटी फटी है तोबा ही त तो चलिए आज के एक और नए सफर में हमारे साथ दोस्तो आप लोग जानते भी होंगे या फिर नहीं भी जानते होंगे ट्रक डाइवरों की बहुत सारी मज़बूरियां होती हैं इसके बाउजू भी ओ लोग मनजिल के तरफ जाने की बरपूर कोशिश करते हैं लेकिन ज यहां पर भी ऐसा ही हुआ जब बाई साब अपने ट्रक को अपने मनजिल के तरफ ले जाने की खोशिश कर रहे थे वहां पर रास्ते के नाम पर कुछ भी नहीं ता इसके बाउजूद भी बाई साब अपने ट्रक को वहीं से ले जाने की खोशिश करते हैं और इनकी की वही पर जान निकल जाती है चलिए दोस्तो अब इन भाई साब से मिलिए जो अपने गाड़ी के अंदर बहुत सारा वजन को डाल कर गाड़ी को खड़े वे रास्ते से ले जाने की भरपूर कोशिश कर रहे थे लेकिन इनकी खोशिश की पौंगी बज गई जब ये गाड़ी आगे बनने की कोशिश करने लगी तो गाड़ी का इंजन उपर उठ कर गाड़ी के पिछवाड़ी का चटनी बन गया तो चलिए दोस्तों कमेंट करके बताना कि इस गाड़ी के अंदरे से कौन सा वज़नदार चीज दी जो इस गाड़ी के पिच्वाड़े को लाल होने पर मजबूर कर दिया दोस्तों अब इन भाई साब से मिलिये जो अपने गाड़ी को वहाँ पर कड़े वे दूसरे गाड़ी के उपर चड़ाने की खोशिश कर रहे थे लेकिन लगता है कि इनकी खोशिश कुछ ज़्यादा ही तेज हो गई और इनकी तेजी ने इनकी ही ले ली और वहाँ पर बिचारे ट्रक की बैंड वज गई दोस्तों यहाँ पर गाड़ी के अंदर वील नहीं था और जो आदमी इसको चला रहता है लगता है कि शायद उसके पास दिमाग नहीं था क्या कहते हो कॉमेंट बाक्स में लिखना दोस्तों रास्त पर एक बहुत बड़ा सा कच्रे का डश्ट बिन पड़ावा था और देखें यहाँ पर एक कारा कर उसके साथ ऐसी चुमा चाठी कर लिया तो मेक अप का बैंड बज गया रुकिए दोस्तों यहाँ पर ऐसा ही नहीं था यहाँ पर एक और मिज़दर घटना हुई कुछ ही फलबाद एक और कारा कर बिल्कुल ऐसी ही करतुत कर बैटी और यहाँ पर भी उसकी भी मेक अप का बैंड बज गया तो चिले दोस्तों अब कमेंट करके बताना कि यहाँ पर गल्ती डस्ट बिंड की थी या फिर इन दोनों कार वालों की दोस्तों सड़क पर रोजाना ऐसे से लोग गुमते हैं और उनकी हरकते हम क्या ही बताएं अब इन बाई साब को देखिए जो एक गाड़ी के अंदर एक ही कंटेनर ले जा सकते हैं लेकिन इनों ने धो धो लेकर जाने की कोशिश कर रहे हैं अब आप ही बताना की अगर रास्ते पर जाते हो जाते वे एक कंटेनर का बैलंस बिगर जाए और उर रास्ते पर गिर जाए तो उसके पीछे आ रहे है आदमी का गाड़ी का क्या हाल होगा अब आप लोगी कमेंट करके बताना की ऐसे लोगों को रास्ते पर जाना चाहिए या फिर नहीं तो चलिए दोस्तो आज के उड़े में इतना ही मिलते हैं अगली बार एक और ने ऐसे मज़धार उड़े के साथ तब तक ले हमरे साथ बने रहे ना थैंक यू पर वाचिं इस वीडियो